तो दोस्तों आज हम लोग 12.3 का पहला नंबर क्वेश्चन, दूसरा नंबर क्वेश्चन को करेंगे, दोनों क्वेश्चन को करेंगे और इसके बीच में आप लोगों को बताया जाएगा कि इस क्वेश्चन को सॉल्व आसानी से और बिना आकृति का और बिना लंबी सॉल्यूशन का हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं। तो वीडियो पर बने रहें और लाइन बाय लाइन देखें कि इस वीडियो में जो क्वेश्चन को बताया गया है वो कैसे बनाया जा रहा है और कितना महत्वपूर्ण है हमारे लिए। खास करके ये टेंथ क्लास के बच्चे को समझना बहुत ही ज़रूरी होता है। तो चलिए इस क्वेश्चन को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन, जैसे आकृति में यहाँ पर आकृति दिया गया है, छायांकित भाग का क्षेत्रफल ज्ञात करें यदि पी क्यू, ये छायांकित भाग है, यहाँ पर आप लोग को दिख पा रहा होगा, अगर नहीं दिख पा रहे तो इसे हम थोड़ा सा और रंग देते हैं तो दिखेगा। ये जो है रंगा हुआ भाग है इधर, ये छायांकित भाग है, यानी आधा इधर जो है ये पूरा छायांकित भाग है, ठीक है। उसके बाद जो है बोला पी क्यू 24 सेंटीमीटर है, पी से क्यू तक जो है वो है 24 सेंटीमीटर, इस प्रकार से लिख लिए। पी से आर जो है 7 सेंटीमीटर, पी से आर जो है वो है 7 सेंटीमीटर। उसके बाद आर और क्यू तो दिया ही नहीं, तथा ओ वृत्त का केंद्र है, वो जो है ये वाला वो वृत्त का केंद्र है। तो यहाँ पर जो जो दिया है उसे हम लिख लेते हैं। दिया है P और Q, P Q 24 centimetre, P R 7 centimetre, P R 7 centimetre. यहाँ से क्यू आर दिया ही नहीं है, क्यू आर को हम लोग निकालेंगे, ठीक है। और उसके बाद क्यू ओ आर तथा क्यू ओ आर जो है सो एक व्यास है, एक व्यास है। ये जो लाइन है वो वृत्त का क्या है, व्यास है। हम लोग को यहाँ पी क्यू दिया। अब यहाँ पर ये चीज़ को देख पा रहे होंगे, यहाँ पर हम साइड में एक इसे इस चित्र को बाहर निकालते हैं, कुछ इस प्रकार से ये चित्र बाहर आएगा। क्यू पी और यहाँ पी और आर, ये 7 सेंटीमीटर, ये है 24 सेंटीमीटर और इसे निकालना है, यानी कि व्यास क्या है उसे व्यास को निकालना है। यानी कि अगर हम समकोण त्रिभुज से लेकर के चले तो ये हमें कर्ण को निकालना है। लंब दे दिया, आधार दे दिया, कर्ण को निकालना है। तो कर्ण निकालने के लिए क्या करते हैं हम लोग, पाइथागोरस सूत्र का प्रयोग करते हैं, पाइथागोरस प्रमेय का। इसलिए पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस प्रमेय से। और यहाँ पर ध्यान देंगे कभी भी समकोण त्रिभुज 90 डिग्री का होता है तो यहाँ लिख सकते हैं कोण P is equal to 90 degree, ये हम लिख सकते हैं। अब पाइथागोरस प्रमेय का सूत्र क्या कहता है कि कर्ण का स्क्वायर यानी क्यू आर का स्क्वायर इज इक्वल टू लंब का स्क्वायर, तो क्यू पी यानी पी क्यू का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर तो पी आर का स्क्वायर, ये इस प्रकार से हो जाएगा। अब इसमें साधारणतः ये सब बैठाते चले जाएंगे। क्यू आर को तो फाइंड करना है, निकालना है, तो ये तो इसी प्रकार से रखेंगे। क्यू पी क्यू जो है वो 24 सेंटीमीटर दिया है यानी 24 का स्क्वायर प्लस पी आर जो है वो 7 दिया है तो यहाँ पर हो जाएगा 7 का स्क्वायर। उसके बाद क्यू आर पर स्क्वायर इसी प्रकार से 24 का होता है 576 और प्लस 7 का स्क्वायर यानी कि 49, फिर से क्यू स्क्वायर रहेगा। 576 और 49 को अगर हम जोड़ते हैं तो 625 हो जाएगा। फिर से क्यू आर यहाँ से स्क्वायर को हम पक्षांतर करेंगे तो इधर रूट बना देगा 625। अब यहाँ से 625 का अगर हम वर्गमूल करते हैं तो क्या मिल जाता है 25, यानी क्यू आर जो है, क्यू आर हमें मिल गया 25 सेंटीमीटर। क्यू आर एक प्रकार का क्या है, व्यास है, इसलिए, इसलिए व्यास Q R is equal to पच्चीस, तो आर त्रिज्या इज इक्वल टू पच्चीस बटे दो हो जाएगा, क्योंकि आर निकालने के लिए डी बाई टू का प्रयोग करते हैं। R is equal to D by two, जहाँ डी व्यास होता है तो व्यास 25 और 2 का 2, इसे हम इस प्रकार से रख लेते हैं। ये चीज़ मिल गया। अब हमें क्या करना है, छायांकित भाग का क्षेत्रफल निकालना है। तो छायांकित भाग का क्षेत्रफल निकालने के लिए यहाँ पर हम चित्र में देखेंगे, छायांकित भाग का जो क्षेत्रफल निकालना है इसमें क्या दिया गया, एक समकोण त्रिभुज है और एक अर्धवृत्त है, और ये अर्धवृत्त है, ठीक है। तो ये दोनों जो है तो इसमें हम क्या करेंगे, पहले त्रिभुज का क्षेत्रफल निकाल लेंगे और फिर अर्धवृत्त का क्षेत्रफल निकाल लेंगे, दोनों को किनारे से, और आपस में माइनस कर देंगे, फिर ये हमारे छायांकित भाग का क्षेत्रफल होगा। या फिर यहाँ इस प्रकार से हम लिख सकते हैं, इसे लिखेंगे कि इसलिए छायांकित भाग का क्षेत्रफल, छायांकित भाग का क्षेत्रफल इज इक्वल टू अर्धवृत्त का क्षेत्रफल का क्षेत्रफल माइनस त्रिभुज पी क्यू आर का क्षेत्रफल। यहाँ पर पी क्यू आर के जगह पर हम लोग क्यू पी आर भी लिख सकते हैं, उससे कोई दिक्कत नहीं, और क्यू पी आर भी लिखेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि समकोण जो हमारा है यहाँ पर समकोण जो है सो पी है, तो हमेशा समकोण को बीच में रखा जाता है। ठीक, तो क्यू पी आर भी लिख सकते हैं। इतना होने के बाद यहाँ पर लिखेंगे क्या, अर्धवृत्त का क्षेत्रफल होता है one by two pi r square, ठीक है, फिर माइनस त्रिभुज का क्षेत्रफल, समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल वन बाय टू गुने आधार गुने ऊंचाई, ये होता है। जहाँ पर इस पर अब हम लोग बैठा लेंगे वन बाय टू गुने में हो जाएगा बाईस बटे सात, फिर गुने पाई का मान बाईस बटे सात और आर स्क्वायर यानी कि पच्चीस बटे दो का, तो पच्चीस बटे दो गुने पच्चीस बटे दो, फिर यहाँ से माइनस एक बटे का दो हो जाएगा, गुना आधार जो है वो सात है और ऊंचाई जो है वो चौबीस है। अब यहाँ आगे क्या करेंगे कि इससे इसे हम काट लेते हैं, ग्यारह बार में कट जाएगा, दो को अगर बाईस से काटते हैं ग्यारह बार में, अब पच्चीस पच्चीस छः सौ पच्चीस और छः सौ पच्चीस को ग्यारह से अगर हम गुना करते हैं तो अड़सठ सौ पचहत्तर आ जाएगा और नीचे सात दूनी चौदह और चौदह दूनी अट्ठाईस, ये आ गया। और माइनस में यहाँ हम करेंगे तो दो से चौबीस को काट लेंगे, बारह बार में कट जाएगा और बारह सती चौरासी, ये इस प्रकार से हो जाएगा। अभी दोनों के लिए हम क्या करेंगे, भिन्न का घटाव करेंगे, इस प्रकार से एक नीचे मान लेंगे और एलसीएम जब इसे हम निकालेंगे तो अट्ठाईस मिल जाएगा, अट्ठाईस और एक का अट्ठाईस का अट्ठाईस तो अड़सठ पचहत्तर इसी प्रकार से ऊपर रह जाएगा, माइनस एक का अट्ठाईस बार में, अट्ठाईस बार में आता है तो अट्ठाईस को चौरासी से जब हम गुना करेंगे तो ये हमें कुछ दे देगा तेईस बावन, इस प्रकार से हमें प्राप्त हो जाएगा। अब इतना प्राप्त होने के बाद क्या करेंगे, इसे हम माइनस करेंगे, अड़सठ पचहत्तर को तेईस बावन से हम माइनस करेंगे तो मिल जाएगा तैंतालीस सौ तेईस और बट्टे का अट्ठाईस। जब इसे हम भाग करेंगे, डिवाइड दे देंगे तो हमें प्राप्त हो जाएगा एक सौ इकसठ दशमलव पाँच तीन सेंटीमीटर स्क्वायर और ये हो जाएगा हमारा आंसर। इस प्रकार से पहला नंबर क्वेश्चन को हम लोग कर लिए। अब चलिए दूसरे नंबर क्वेश्चन को करते हैं। दूसरा नंबर क्वेश्चन हमारे पास इस प्रकार से आकृति में छायांकित भाग का क्षेत्रफल ज्ञात करें यदि केंद्र ओ वाले दोनों संकेंद्रीय वृत्तों की त्रिज्याएं क्रमशः सात सेंटीमीटर और चौदह सेंटीमीटर है तथा कोण ए ओ सी चालीस डिग्री है। चलिए यहाँ पर छायांकित भाग हमें यहाँ पर है, इस तरह से इतना है ये छायांकित भाग, ठीक है। यही छायांकित भाग का क्षेत्रफल निकालना है जिसमें बताया जा रहा है कि बड़ी वृत्त की जो त्रिज्या है वो चौदह सेंटीमीटर है और छोटी वृत्त की जो त्रिज्या है वो सात सेंटीमीटर है, ठीक है। तो यहाँ लिख लेते हैं कि दिया है दिया है बड़ी वृत्त की त्रिज्या बराबर चौदह सेंटीमीटर तथा छोटी वृत्त की त्रिज्या बराबर सात सेंटीमीटर। इस प्रकार से दिया हुआ है, इसे हम लिख लिए। अब आगे क्या करना है, छायांकित भाग का क्षेत्रफल निकालना है। तो देख रहे हैं ये क्या है, त्रिज्य खंड बना हुआ है, तो त्रिज्य खंड का क्षेत्रफल लगाएंगे तो ये खुद ब खुद मिल जाएगा। तो लिखेंगे इसलिए छायांकित भाग का क्षेत्रफल इज इक्वल टू बड़ा लेते ए ओ सी का क्षेत्रफल, ए ओ सी का क्षेत्रफल माइनस बी ओ डी का क्षेत्रफल, बी ओ डी का क्षेत्रफल। ये त्रिज्यखंड है इसलिए त्रिज्यखंड लगेगा, या फिर यहाँ लिख सकते हैं बड़े वृत्त का त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल और छोटे वृत्त के त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल, इस प्रकार से भी लिख सकते हैं। जहाँ पर त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल क्या होता है, थीटा बाय तीन सौ साठ, थीटा बाय तीन सौ साठ पाई आर स्क्वायर माइनस छोटे वृत्त के लिए भी अगर लिखेंगे थीटा बाय तीन सौ साठ पाई आर स्क्वायर, जहाँ पर थीटा इज इक्वल टू चालीस डिग्री दिया हुआ है। चलिए अब इसे हम कैलकुलेशन करना शुरू करते हैं। थीटा का हो जाएगा चालीस बटे का तीन सौ साठ गुना पाई का बाईस बटे सात और गुना आर स्क्वायर, यानी बड़े वृत्त का ले रहे हैं तो चौदह गुने चौदह, फिर माइनस थीटा चालीस बटे का तीन सौ साठ गुना पाई का बाईस बटे सात गुना आर छोटे वृत्त का सात गुना सात सात सेंटीमीटर है। यहाँ से अब हम लोग देखिए क्या कर सकते हैं, काट कुट कर सकते हैं ना, जीरो से जीरो, चार नवा छत्तीस, इस प्रकार से कट गया। फिर सात दूनी चौदह, इस प्रकार से कट गया, ठीक है, और कट जाएगा और इधर नहीं कटेगा। फिर यहाँ से जीरो से जीरो, चार नवा छत्तीस, ये सात से ये सात कट गया, ये सात से ये सात कट गया। अब हमें क्या मिल गया, ऊपर में बाईस दूनी चौवालीस, चौवालीस और चौदह, इसे हम गुना कर लेते हैं। बाईस दूनी चौवालीस और चौवालीस को चौदह से गुना करेंगे, चौवालीस गुने चौदह, तो हमें मिल जाएगा छः सौ सोलह, छः सौ सोलह, ये ऊपर का छः सौ सोलह मिल गया और बटे का नौ। फिर यहाँ से माइनस करेंगे, जब इसे हम गुना करेंगे बाईस सती एक सौ चौवन, तो यहाँ हो जाएगा एक सौ चौवन और बटे का नौ। अब यहाँ पर देख रहे हैं कि ये दोनों सेम सेम है तो एलसीएम क्या आ जाएगा, सेम आ जाएगा। अब जब एलसीएम सेम आ जाएगा हमारे पास तो क्या करेंगे, छः सौ सोलह को माइनस कर देंगे एक सौ चौवन से, तब हमें क्या प्राप्त हो जाएगा, 616 में से एक सौ चौवन को माइनस करेंगे चार सौ बासठ और बटे का नौ मिल जाएगा। जब इसे हम काटेंगे, काट देते तीन से कट जाएगा, तीन तिया नौ, तीन इकाई तीन, फिर यहाँ हो जाएगा एक सोलह, तीन पचे पंद्रह और फिर यहाँ बच गया एक, तो तीन चौक बारह, तो बच गया एक सौ चौवन बटे का तीन। काट के इसे छोटा कर लिया, जैसे भागा करने में आसान हो जाएगा। अब यहाँ देख रहे हैं तीन को अगर इससे हम भागा करते तीन पचे पंद्रह यानी पाँच इक्यावन बार में चल जाए इक्यावन दशमलव तीन तीन, इस तरह से कर करके आते रहेगा और सेंटीमीटर स्क्वायर ये हो जाएगा हमारा आंसर। आशा करते हैं कि ये वीडियो आप लोगों को बहुत अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। अगर आप हमारे वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए तो वीडियो को लाइक जरूर करें और अगर सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब भी जरूर कर लें, ताकि हम अपने वीडियो को जब भी बनाएं और यूट्यूब पे डालें तो ये नोटिफिकेशन आप तक जल्दी से पहुंच सके। थैंक यू, धन्यवाद।